नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड uttarPradesh की खबरों पर। सीएम धामी ने पंचायत के ढकना बडोला गांव में की नुक्कड़ सभा, बोले चुनाव मैं नहीं जनता लड़ रही है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी शुक्रवार को चुनावी प्रचार के लिए चंपावत पहुंचे। सर्किट हाउस में बने अस्थायी हेलीपैड पर उतरने के बाद वह मुख्यालय से लगे ढकना बडोला गांव के बेलटॉक तोक पहुंचे, जहां उन्होंने नुक्कड़ सभा को संबोधित किया। मुख्यमंत्री ने जब जनता से उपचुनाव में उन्हें भारी मतों से जीत दिलाने की अपील की। साथ ही उन्होंने कहा कि उपचुनाव वे नहीं, विधानसभा क्षेत्र की जनता लड़ रही है। मसूरी में उमड़ा पर्यटकों का सैलाब, होटल व गेस्ट हाउस 80% तक बुक, रेंगते रहे वाहन। वीकेंड के मद्देनजर शुक्रवार से ही पहाड़ों की रानी मसूरी में पर्यटकों का हुजूम उमड़ पड़ा है। यहां शुक्रवार दोपहर तक होटल व गेस्ट हाउस करीब 80% तक बुक हो गए हैं। किंगरेक से गांधी चौक, जीरो पॉइंट और केम्प्टी रोड तक वाहनों की लंबी कतारें लगी हुई हैं, जिसका असर है कि जाम की स्थिति बन रही है, जिस कारण वाहन रेंगते हुए चल रहे हैं। तो वहीं मसूरी होटल एसोसिएशन के अध्यक्ष संजय अग्रवाल ने बताया है कि आज शाम तक 90% या अधिक बुकिंग होने की उम्मीद है। सितारगंज के नशा मुक्ति एवं पुनर्वास केंद्र को देख उड़े अफसरों के होश, मिली गर्भ निरोधक, सेक्स वर्धक दवाएं सहित कई आपत्तिजनक सामग्री। जीवनदान नशा मुक्ति एवं पुनर्वास केंद्र में स्वास्थ्य विभाग और प्रशासन की संयुक्त टीम ने छापा मारा। टीम को केंद्र से गर्भ निरोधक और सेक्स वर्धक दवाएं, नशे के इंजेक्शन आदि आपत्तिजनक सामान मिला है। टीम ने केंद्र को सील करने के बाद उसमें रह रहे तीन मरीजों को सरकारी अस्पताल में शिफ्ट कर दिया है। 150 लोगों से सरकारी कर्मियों ने मांगी रिश्वत, सीएम शिकायत पोर्टल पर पहुंचे मामले, चौसठ पर विजिलेंस की कार्यवाही। बीते दो महीने में 150 लोगों से सरकारी अधिकारियों और कर्मचारियों ने रिश्वत की मांग की है। इन भ्रष्ट कर्मियों से परेशान होकर लोगों ने एंटी करप्शन नंबर 1064 पर शिकायत की, जिसमें से चौंसठ पर विजिलेंस की कार्रवाई शुरू कर दी गई है, जबकि दो माह के भीतर प्रदेश में पांच सरकारी कर्मियों को ट्रैप किया जा चुका है। आपको बता दें, दो महीने पहले शुरू हुए इस एंटी करप्शन नंबर 1064 पर अब तक 3300 से ज़्यादा लोगों ने फ़ोन किया है। इनमें से 1400 से अधिक वास्तविक शिकायतें हैं जो विभिन्न विभागों से संबंधित हैं। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें। और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।